हेलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका एक्जाम हेल्प लोगर स्टेडी चैनल में हम आपके लिए डेली बेसिस पर करण्ट अफेर्स का खजाने लेकर आते हैं और साथ में वहत्व पूंट जी के तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का करण्ट अफेर्स दोस्तो है वटसेब के जरिए और वटसेब ग्रूप में शामिल हो सकते हैं और साथ में अगर आपकी कोई परिशानी है कोई भी सुझाव अगर आप चाहते हैं या फिर कोई भी प्रोब्लम हल करवाना चाहते हैं चाहते हैं कि आप किसी विशेश टॉपिक पर हमसे वीडियो बनव क्या है MSME के लिए तो आपको बताना चाहेंगे जो MSME है इसका जो फुल फॉर्म है यह क्या है माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरपाइजिस यानि कि यह बहुत ही जो लगू और छोटे कुटिर उध्योग होते हैं उनको प्रमोट करने के लिए यह संगठन है अगली खबर के और चलते हैं अगली खबर है कि 100 उजवला सेनिटरी नैपकिन्स यूनिट्स लगाई गई है सरकार के द्वारा इसको लॉंच किया गया है पेट्रोलियम एंड नैचरल गैस मिनिस्टर के द्वारा तो जान लेते हैं कौन है पेट्रोलियम एंड नैचरल गै होता है याlı कि OPEC जिसकी फूल्फ़ाम होती है वह होती है organization of petroleum exporting countries यानि कि संगठन बनाया जाता है यानि कि नीग economyınız बनाया जाता है ऑन countries के द्वारा जो कि petroleum और oil exporting countries होती ہیں यानि कि जो in oil का आयात रुरात करती है उन countries का एक गुट होता है कार्टिल होता है तो इसके सदस से काफी सारे देश होते हैं जिनके पास संसाधन की रूप में natural संसाधन की रूप में oil होते हैं तो वो बाखी countries को देते हैं तो उन में से एक country है जो है Qatar तो हाल ही में Qatar ने अपनी membership को remove कर लिया है तो आप इसको जरूर exam के point of view से ध्यान में रखके चलिएगा तो अक्सर ये OPEC से जुड़ा हुआ कोशन कोई ना कोई कोशन हमें किसी ना किसी exam में देखने को मिलता है अब जब कि क्योंकि ये news में है तो आपको जरूर हो सकता है कि 99% जान से इससे जुड़ा हुआ कोई कोशन आपको exam में देखने को मिले चलिए अगली ख़बर की दरफ चलते है पहले आपको बता देते हैं कि यहाँ पर बात हुई है किसकी कतार देश की तो आपको बता देते हैं इससे जुड़ी हुई कुछ महतरपुन जानकारी देते हैं आपको कतार की जो capital है वो है दोहा और वहाँ की जो currency है वो है रियाल सो भागय योजना जी हाँ आगली ख़बर हमारी यही है सो भागय योजना से related यानि कि 25 राजियों में 100% बिजली यानि कि 100% घरों में बिजली का ये जो एक नया record कहे लिजे ये खिर्तिमान कहे लिजे स्तापित किया जा चुका है सरकार के द्वारा यानि कि 25 राजियों में 100% घरों में बिजली आ चुकी है सो भागय योजना के तहप ये जो योजना थी ये पार्ड है यानि कि ये जो प्रोजेक्ट है पूरा ये पार्ट है राधान मंतरी सहज बिजली हर घर योजना का यहाँ पे आप थोड़ी correcting कर लीजेगा ये प्रधान मंतरी है यहाँ पर आप थोड़ी correction कर लीजेगा ठीक है चलिए दोस्तों आप बारी आपके आज के सवाल के आपको बताना है कि FIR नॉर्मली सुनने में जो मिलता है जो पुलिस टेशन में रिपोर्ट करवाई जाती है FIR रिपोर्ट उसकी फुल फॉर्म क्या होती है यह आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर बताना है और चेक करन आप comment कीजेगा comment box में और अगर आप free pdf download करना चाहते हैं किसी भी तरीके का कोई study material चाहते हैं download करना या free online test देना चाहते हैं तो आप हमारी website www.examhelplogger.com पर जाकर ये दोनों ही सुविदाइं उपलब्ध हैं आप इनका लाब उठा सकते हैं और अगर आप free में कोई भी videos देख करना चाहते हैं या फिर आप request करना चाहते हैं कि किसी खास subject से related हमारे professors आपके लिए videos लेकर आए हमारी teachers आपकी सहयता करें तो आप directly हमसे सहयता मांग सकते हैं इसके लिए आपको हमारे channel को subscribe करना होगा और हमसे जुड़े रहना होगा और साथी साथ आपको press करना होगा bell icon त आप अपने साथ साथ दूसरों की मदद कर सकें अपने relatives की अपने friends की तो एक छोटी सी जिम्मेवारी है आपके उपर कि आप इन वीडियो को अपने Facebook और WhatsApp की शेयर कर दीजें चलिए धन्यवाद अब हमारी मुलाकात होगी कल या निकली वीडियो में तब तक के लिए ख्या friends आप भी हमारी इस मोहिम में साहिता कर सकते हैं इन वीडियो को शेयर करके friends ज्याद रहे आपका एक शेयर किसी बच्चे की जिन्दगी बदल सकता है तो इन वीडियो को WhatsApp और Facebook के जरिए जाद से जादा शेयर कीजिए friends अगर आप अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नह चाते हैं या अगर आप चाते हैं कि किसी खास topic पर हम वीडियो बनाएं तो आप हमें नीचे comment box मर comment करकर बता सकते हैं friends अगर आप किसी topic से related notes चाते हैं previous paper चाते हैं tenure चाते हैं या फिर अगर आपको important questions चाहिए तो आप हमारे Facebook पर जाकर या फिर हमारी website पर जाकर सारी information ले सक सकते हैं सारी जानकारी आपको नीचे description box में मिल जाएगी सारे links की जानकारी मीचे description box में दी गई है वहां से जाकर आप information ले सकते हैं all the best for your exams